हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। बच्चों, हम कर रहे थे आपका अध्याय मानव नेत्र एवं रंगीन संसार, और इसमें आज हम करने वाले हैं बहुविकल्पीय एग्जाम्पलर के क्वेश्चंस को बच्चों। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं अपने क्वेश्चन आंसर को। तो पहला क्वेश्चन है बच्चों, कोई व्यक्ति दो मीटर से अधिक दूरी पर स्थित बिंबों को स्पष्ट नहीं देख सकता, यह दोष का संशोधन उस लेंस के उपयोग द्वारा किया जा सकता है जिसकी क्षमता है। तो आपको इसमें पावर ऑफ लेंस और लेंस फॉर्मूले को यूज़ करते हुए ये चीज़ें निकालने की कोशिश करनी है बच्चों। तो जब आप इसे कैलकुलेट करेंगे बच्चों, ये आएगा minus zero point, sorry minus zero point five D. ठीक है बच्चों, माइनस और प्लस किस लिए यूज़ होता है ये पहले बता चुका हूँ मैं आपको बच्चों। क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर टू है अब, कक्षा में सबसे पीछे बेंच पर बैठे कोई कोई विद्यार्थी श्याम पट पर लिखे अक्षरों को पढ़ सकता है, परंतु पाठ्य पुस्तक में लिखे अक्षरों को नहीं पढ़ पाता है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रकर्तन सही है? यानी एक बच्चा है, आखिरी की बेंच से तो साफ दिख रहा है, लेकिन जो उसकी कॉपी है उसमें उसको नहीं दिख रहा है। तो सीधी सी बात है बच्चों, क्या हो रहा है उसका, विद्यार्थी के नेत्र का निकट बिंदु से दूर हो गया है, क्योंकि हम 25 सेंटीमीटर तक की वस्तु को स्पष्ट रूप से देख सकते हैं बच्चों। सामान्य समझन क्षमता कहते हैं जिसे। क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है, कोई प्रिज्म ए बी सी आधार बी सी के साथ विभिन्न विन्यासों में रखा जाता है। श्वेत प्रकाश का कोई पतला प्रकाश पुंज चित्र 11.1 से दर्शाए अनुसार इस प्रिज्म पर अपवर्तित होता है। नीचे दिए गए किस प्रकरण में प्रकाश के विक्षेपण के पश्चात शीर्ष से तीसरा वर्ण आकाश के वर्ण के तदनुरूपी है। सिंपल वे में देखें तो बच्चों, ये चार पोजीशन आपको दी है। चार पोजीशन में से वह कौन सी पोजीशन होगी जब किसी साइड से आपने नीला प्रकाश निकलते हुए देखा, यानी प्रकाश जो है व्हाइट प्रकाश हमने डाला और उससे जो निकला प्रकाश प्रिज्म से होकर के वो आकाश के नीले रंग के रूप में था बच्चों। तो ये आपको बताना है। तो ये है आपका बच्चों बी वाला। ठीक है बच्चों, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं बच्चों। दोपहर के समय सूर्य श्वेत प्रतीत होता है क्योंकि तब, तो ऐसा क्यों होता है बच्चों? बेसिक सा आंसर है प्रकाश का न्यूनतम प्रकीर्णन उस टाइम होता है बच्चों। क्वेश्चन नंबर पाँच देख लेते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या है, इंद्रधनुष बनने में प्रकाश की कौन सी परिघटनाएं सम्मिलित होती है, यानी कौन कौन सी परिघटनाओं के कारण इंद्रधनुष हमें बनता हुआ दिखता है। तो बच्चों वो होता है अपवर्तन, विक्षेपण और आंतरिक परावर्तन के कारण। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, तारों के टिमटिमाने का कारण है, यानी कि तारे क्यों टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं। तो बेसिकली होता क्या है बच्चों, वायुमंडल में परावर्ती अपवर्तनों की विभिन्न परतों द्वारा प्रकाश का अपवर्तन होता है, ऐसा इसी कारण होता है बच्चों। अब बात कर लेते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन की। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है, स्वच्छ आकाश नीला प्रतीत होता है क्योंकि, स्वच्छ आकाश हमें नीला क्यों प्रतीत होता है? क्योंकि होता क्या है बच्चों, वायुमंडल द्वारा अन्य सभी वर्ण के प्रकाश की तुलना में बैंगनी तथा नीला प्रकाश अधिक प्रकीर्णित होता है, ऐसा इसी वजह से होता है बच्चों। तो बच्चों ये वाला पार्ट होता है वीडियो का यहीं कंप्लीट। नेक्स्ट वीडियो में इससे आगे क्वेश्चंस को हम करेंगे। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you.